हाय गाइस, मेरा नाम है साहिल खन्ना और स्वागत है आपका इस सीरीज के अगले पार्ट के अंदर। और आज हमारे साथ में एक और फाउंडर है और जानते हैं उनसे उनके बारे में।
Hi, myself Gaurav Mangla. I am one of the founders of Pickrr.com. We provide end-to-end shipping and intelligence to all the D2C brands.
अगर मैं इसको देसी लैंग्वेज में समझने की कोशिश करूं, अगर मेरा ई कॉमर्स स्टोर है तो आप मुझे लॉजिस्टिक प्रोवाइड करके दोगे डिलीवरी करने के लिए।
हाँ, हम आपको, आपने अपना ई कॉमर्स स्टोर खोला, उसके बाद आपने ऑर्डर जनरेट करे, उसके बाद का सारा काम हमारा। ऑर्डर किस कोरियर को देना है, किस कस्टमर को कब पहुंचेगा, उस कस्टमर को क्या मैसेज जाएगा, क्या interaction होगा, क्या आपकी ब्रांड विजिबिलिटी होगी, ट्रैकिंग होगी, आपकी P N logistics P N L और एन पी एस आपके कस्टमर्स के साथ कैसा जा रहा है, पूरी जिम्मेवारी Pickrr की।
अरे वाह, तो मुझे स्टार्टिंग से बताओगे कि पहला स्टार्टअप था, इससे पहले कुछ किया था, अपने बारे में थोड़ा इंट्रोडक्शन।
हाँ, तो मैं 2013 graduate in maths and computing from IIT Guwahati. उसके बाद मैंने एक कंसल्टिंग कंपनी ज्वाइन करी। वहाँ मुझे like where I met Ankit, my other founder, and Ritiman. तो हमने रितिमान की ही टीम ज्वाइन की थी, मैंने और अंकित ने। Ankit is also 2013 graduate from IIT Kanpur.
तो स्पेशलाइज आपके साथ ही?
हाँ, मतलब दोनों की कैंपस से जॉब लगी थी, तो वही वही टीम को रोल कॉल हुआ था, तो रितिमान वाली टीम मिली थी हमें।
ठीक है।
तो सपोजिटली उस कंपनी की, उस कंसल्टिंग कंपनी के फाउंडर्स Pickrr में इन्वेस्टर्स भी हैं, and they have supported us from the start. फिर एक साल टाइप काम किया था, फिर उसके बाद अगले छः महीने जॉब के साथ एक स्टार्टअप किया था पैरेलल में।
जॉब क्या थी?
वो कंसल्टिंग की थी, आईपी कंसल्टिंग थी, कोड रिव्यू वगैरह करने होते थे। लोग, कंपनियां एक दूसरे को सू करती थी, हम बैठ के उनका मटेरियल प्रिपेयर करते थे।
ठीक है।
हाँ, फिर उसके बाद एक साल टाइप्स के बाद सोचा कि अब कुछ करते हैं। तो जितने भी ऑफलाइन इंटरव्यूज़ होते थे उनको ऑनलाइन बनाने का सोचा हमने। तो बेसिकली अगर आप मेरा इंटरव्यू ले रहे हो तो अब आप मान लो प्रोग्रामिंग से स्टार्ट किया था हमने, क्या प्रोग्रामिंग इंटरव्यू ले रहे हो तो आप मेरे को देखना भी चाहोगे, फिजिकल वाली चीज़ होनी चाहिए कि सामने बैठा है बंदा। फिर देन आप मुझसे कोड भी कराना चाहोगे, आप मुझसे कुछ लॉजिकल पजल कराओगे, कुछ डिज़ाइन कराओगे। तो हमने क्या किया कि आधी window peer to peer video conferencing बनाई और आधी विंडो गूगल डॉक जैसे होता है ना, जहाँ पे लोग कोलैबोरेट कर सकते हैं रियल टाइम में, वैसी ही एक विंडो बनाई जहाँ पे लोग कोड भी कर सकते हैं, कोड रन भी कर सकते हैं, डीबग भी कर सकते हैं, चौदह लैंग्वेजेस के में टेस्ट भी कर सकते हैं।
हम्म, ठीक है। और रन भी कर सकते हैं कोड को। ठीक है।
हाँ, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के। तो इस टाइप का प्रोडक्ट बनाया छः महीने जॉब के साथ। फिर जब वो प्रोडक्ट थोड़ा मैच्योर हुआ तो जिस कंपनी में जॉब करते थे उसी कंपनी के कैंपस इंटरव्यूज़, कैंपस रिक्रूटमेंट में डिप्लॉय करवा दिया फॉर अ स्टार्ट।
ठीक है।
कि पहला कस्टमर ऐसे ही मिलता है आपको।
ठीक है।
फिर उसके बाद लंदन में कंपनी में डिप्लॉय करवाया, लंदन वगैरह में टेस्ट हुए। फिर और अच्छा फ्लोट हो रहा था, एक डेढ़ साल चलाया। फिर फिफ्टीन मई में ये सेल कर दिया था एक दिल्ली बेस्ड कंपनी को।
अ, उस टाइम पे कितने कस्टमर्स थे?
उस टाइम पे कुछ खास कस्टमर्स तो वैसे आप मानो तो फिफ्टी सिक्सटी और थे।
ठीक है।
रेवेन्यूज़ भी कुछ खास नहीं थे, पाँच पाँच छः लाख रुपए महीने टाइप के, बट सैस रेवेन्यू था।
चार्ज कैसे कर रहे थे मंथली?
नहीं नहीं, हम तो पर टेस्ट लेते थे, पर इंटरव्यू या पर टेस्ट।
अच्छा, पर इंटरव्यू एक बंदा या फिर इस पर इंटरव्यू राउंड।
टेस्ट भेज रहे हो, खाली आपको इंटरव्यू नहीं लेना, खाली आपको कोड करवाना है, तो उस वो जितने कैंडिडेट वो टेस्ट लेंगे पर कैंडिडेट एक चार्ज होता था।
ठीक है।
जब आप इंटरव्यू ले रहे हो तो एक इंटरव्यू सेशन उस समय कितना भी हो वो उसका एक चार्ज होता था।
तो बैंडविड्थ का इशू नहीं आता था उस ज़माने में? क्योंकि 2013-14 में इंटरनेट उतना ज़्यादा नहीं था।
नहीं था, बट वो ये बी टू बी कंपनीज के लिए था। अब लोग मैनेज करते थे अपना।
हाँ मतलब तो आपके सेंटर्स थे, जैसे मैं हूँ और मुझे आपकी कंपनी में आना है और आपने ये सॉफ्टवेयर लगा रखा है, तो लॉजिकली मेरे पास वेबकैम होना चाहिए, मेरे पास में अच्छा हाई स्पीड इंटरनेट होना चाहिए आपकी कंपनी में जॉब लेने के लिए। तो इसके लिए कोई सेंटर होता था या फिर?
नहीं नहीं, आप घर बैठ के करो कहीं, जब वही यही प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे थे कि आपको आना ना पड़े।
और ये वेब बेस्ड था, ऐप बेस्ड था?
ये वेब बेस्ड था। तो अब देखो इंटरव्यू ऐसी चीज़ होती है कि कैंडिडेट को ज़्यादा वो होता है, तो अपने आप इंटरनेट लाएगा वो, अच्छी हाई हाई इंटरनेट स्पीड खुद से अवेल करेगा।
स्ट्रीमिंग मतलब कितना बैंडविड्थ पे ऑपरेट हो जाता मिनिमम?
मतलब एज सच स्ट्रीमिंग चैलेंजेस नहीं आते थे। हम लोग बेसिकली बहुत एक, एक डिफरेंट टाइप की एपीआई बनाई थी हमने, जहाँ पे थोड़े स्टार्टिंग में आते भी थे तो हम उसको बफर अप कर लेते थे। स्टार्टिंग में हम लोग बहुत पर्सनली इन्वॉल्व थे, तो चीज़ें देखते थे, और मतलब वो स्टार्टअप हमने चार लोगों ने चलाया था।
ठीक है। ठीक है, तो ये जो स्ट्रीमिंग हो रही थी सर्वर साइड से स्ट्रीमिंग हो रही थी, मतलब एग्जांपल के लिए मेरा फीड आ रहा है, सर्वर पे स्टोर हो रहा है, फिर वो आपके पास जा रहा है, या फिर सर्वरलेस था?
नहीं, पहले ये पीयर टू पीयर था, फिर उसके बाद हमने इसमें कॉपी, मतलब कोई चीटिंग ना हो या कोई उस टाइप की ना हो, तो आप जो भी की स्ट्रोक्स डालते थे, आपकी वीडियोस के जो फ्रेम्स थे, हम उनको रिकॉर्ड भी करने लग गए थे कि भाई हम पूरा रिकॉर्डिंग रखेंगे ताकि कभी भी कोई लाइव सेशन हम डिस्प्ले करा सकें, हाँ, और स्टोर भी कर सकें।
ठीक है। ठीक है। और स्टोर भी कर सके।
और हम हर चीज़ रिकॉर्ड करते थे, आपकी की स्ट्रोक मूवमेंट्स कीबोर्ड पे क्या हो रही है, आपका पूरा एक वीडियो बना देते थे कि आपने उस डॉक पे भी कब क्या लिखा, कब क्या
क्या नाम था प्रोडक्ट का और कितने में एग्जिट हुआ था?
ऑप्टिमाइज बिट्स। मतलब डेढ़ साल टाइप में एग्जिट हुआ था, बट मतलब कोई बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल एग्जिट नहीं था, बट मतलब नॉर्मलाइज्ड अच्छा एग्जिट था।
अ, मतलब रेवेन्यू का कितने एक्स था?
मतलब उस उन टर्म्स में नहीं था, वो डील भी अनडिस्क्लोज थी।
अच्छा।
हाँ हाँ, तो थोड़ा ऐसा था कि एक ठीक ठाक एग्जिट था, बट I kind of ऐसा हो गया था कि ना लोग जितना प्रोडक्ट वास्ट था उस टाइम उतना लोग अडॉप्ट नहीं कर रहे थे। मतलब लोग बुलाना बुलाना चाहते थे, लोगों को मिलना चाहते थे।
वही बैंडविड्थ का भी।
तो इंटरव्यू वाला तो हमारा उतना अच्छा नहीं चला, टेस्ट वाला चल रहा था, टेस्ट वाले में उतना कोई खास रेवेन्यू नहीं आ रहा था।
हाँ। ठीक है, उसके बाद
फिर उसके बाद हमने Pickrr स्टार्ट किया, मैंने अंकिता ने।
इसका आइडिया कैसे आया अचानक ही? मतलब एकदम अलग ही आ गया, एकदम डोमेन ही अलग हो गया।
हाँ बिल्कुल डोमेन ही अलग हो गया। एक्चुअली जब बैंगलोर से दिल्ली शिफ्ट हो रहे थे तो जिस कंपनी को बेचा था वो दिल्ली में थी, स्टार्टअप बैंगलोर में था। तो तब देखा कि एक पार्सल हमें भिजवाना था अपना सामान ही बैंगलोर टू दिल्ली, तो ब्लू डार्ट का अलग कोड, फेडेक्स का अलग कोड, किसी चीज़ का और कोड। और उस समय लास्ट माइल ना काफ़ी बूम हो रहा था कि काफ़ी सारे स्टार्टअप्स आ रहे थे, पार्सल आया था, रोड रनर आया था, मतलब और भी दो तीन और थे, पिंकिंग वो पता नहीं पच्चीस तीस स्टार्टअप आ गए थे उस समय जो लास्ट माइल कर रहे थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो हमने सोचा कि हम किस हिसाब से इस चीज़ में क्या एक्स्ट्रा कर सकते हैं, तो हमने भी खुद का लास्ट माइल सोचा, बट उसके साथ हमने ना पिकिंग और पैकेजिंग और डाल दी कि हम ई कॉमर्स में करेंगे, हमें रेस्टोरेंट्स के लिए नहीं करेंगे।
ठीक है।
हाँ तो हमने ई कॉमर्स जैसे एम वन एम जी हो गया, उस समय पहला क्लाइंट ही वन एम जी स्नैपडील ये पकड़े थे और उनके जाके उनके जाके पार्सल्स हम उठा के लाते थे अपने रेंटेड वेयर हाउसेज में।
ठीक है।
उनकी वहाँ पैकेजिंग, लेबलिंग, सॉर्टिंग सब हम करते थे और फिर एंड ऑफ द डे अपने डिलीवरी बॉय से डिलीवर करवा देते थे।
ठीक है। तो ये ऑपरेशनल चैलेंज और कॉस्ट बहुत ज़्यादा होती होगी इसमें।
हाँ यार, इसमें यूनिट इकोनॉमिक्स चैलेंज था काफ़ी ज़्यादा।
हम्म।
मतलब इसमें वैसा था कि हमारे बाईस से चौबीस रुपये लगते थे, हमें लोग पंद्रह रुपये देते थे, तो पर ऑर्डर बहुत बंद था।
हम्म। तो कितने टाइम तक चल रहा था ये?
ये चल तो रहा ही था, आज तक भी चल ही रहा है, बट वैसा है कि उस समय थोड़ा कट डाउन किया, कॉस्ट कम की, फिर हमने खुद से डिलीवरी बॉयज़ हटाए, कोरियर कंपनीज को बीच में लाए कि तुम करो डिलीवर, पिक करने वाला काम भी खुद बंद किया, वो भी लोकल वेंडर पकड़े, हर मार्केट में एक ट्रैक ऑन, DTDC इस टाइप के वेंडर्स होते हैं, इनको कहा कि तुम जाओ पिकअप करने, तुम लेके आओ, तुम पैकेजिंग करो, तुम सॉर्टिंग करो।
हम्म। हम्म। ठीक है। हम्म। अच्छा पैकेजिंग भी वही कर रहे हैं सब कुछ वही कर रहे हैं।
हमने बहुत सारी ऐसी कॉस्ट एलिमिनेट करी बीच से।
ठीक है।
फिर ऐसे करते करते डेढ़ दो साल चलाया। फिर इस इसी चीज़ को ई कॉमर्स में भी अप्लाई करके देखा कि यार और ई कॉमर्स में कैसे, और ई कॉमर्स को जाना।
तो पहले क्या था पहले खाली Last mile shipping थी कि एक साइट है जाओ अगर आपको कोई भी प्रोडक्ट भेजना है कहाँ से कहाँ भेजना है आप बुक कर दो हमारा बंदा आएगा पिक करेगा और वहाँ डिलीवर हो जाएगा।
last mile ship.
अब वो कैसे हम कर रहे हैं आपको कोई लेना देना नहीं है।
हाँ तो पहले एक्चुअली ऐसा था कि, और इसे प्रिसाइजली बोलूँ तो दिल्ली से, दिल्ली एनसीआर, बॉम्बे, बैंगलोर और जयपुर, इन चार जगह में अगर आपको कोई भी लास्ट माइल डिलीवरी करानी है, चाहे आप ई कॉमर्स ब्रांड हो, चाहे आप एक सी टू सी कस्टमर हो, आप Pickrr की वेबसाइट पे जाओ, अपना ऑर्डर बुक करो, कोई आएगा और डिलीवर कर देगा।
ठीक। हम्म।
सिर्फ इन चार जगह से पिकअप था, इन्हीं चार जगह डिलीवरी थी, और इंटर स्टेट भी नहीं था कि मतलब बैंगलोर से दिल्ली नहीं होता था।
ठीक है। अगर अपने को फाउंडर्स का बताओगे तो क्या क्या किसके क्या क्या रोल थे स्टार्टिंग के अंदर?
हाँ तो स्टार्टिंग से ही मैं थोड़ा टेक प्रोडक्ट टाइप की चीज़ देख रहा था और अंकित ऑपरेशंस देख रहा था एंड रितिमान शुरू से ही सेल्स और मार्केटिंग देख रहे थे।
ठीक है। ठीक है मतलब उनका रिधिमान का काम था कि क्लाइंट्स लेके आना।
हाँ, क्लाइंट्स लाना। अंकित का काम था कि ऑपरेशनली हैंडल करना, मेरा काम था कि ये सब अनेबल करवाना टेक और प्रोडक्ट से।
ठीक है तो स्टार्टिंग में फंड्स कैसे आए? एग्जिट किया था वहाँ से फंड आया
नहीं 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 नहीं, वहाँ से कुछ नहीं आया। हमने एंजल एंजल राउंड रेस करा, हमने कंपनी स्टार्ट करते वक्त ही रेस कर लिया था। तो आयरन वे के फाउंडर्स थे और क्या नाम है, गाना डॉट कॉम में अभी एक सीईओ थे प्रशांत, वो उस समय अपना स्टार्टअप चला रहे थे कोई प्रॉप टाइगर, उनसे रेस कर लिया था।
ठीक है। हम्म। हम्म। हम्म।
फिर दो दो एच एन दो तीन एच एन आई से रेस करा था, एक पलाश वेंचर था उससे रेस किया था।
फिर उसके बाद?
बस उसी फंड से चले हम 2020 तक।
अच्छा उसके बाद कोई रेज ही नहीं किया
दो मतलब दो फंड्स रेस किए थे 2015 में और 2016 में। फिर नेक्स्ट हमने रेस किया 2020 दिसंबर में।
ठीक है तो पहले पहले तो सीड हुआ उसके बाद
एंजल सीड, फिर उसका सीरीज है 2020, आ, क्या नाम है,
तो बेसिकली जो पहला फंड राउंड स्टार्टिंग के राउंड हुआ है वो प्रोडक्ट बिल्ड करने में
नहीं, वो जानने में कि क्या करना है, स्केल स्केल क्या करना है।
अच्छा।
ऐसा था कि पहले हमने लास्ट माइल किया, फिर लास्ट माइल को और इनोवेट किया, फिर फर्स्ट माइल किया, ऑपरेशनली जाना क्या होता है क्या नहीं होता, वेयर हाउसिंग के चैलेंजेस देखे, फिर ई कॉमर्स कंपनीज के साथ काम कर करके हमें ई कॉमर्स का एंड टू एंड क्लैरिटी आई। हमें ऐसे ई कॉमर्स में डिस्कवरी हुई कि ई कॉमर्स एनेबलमेंट जैसे शॉपिफाई, वू कॉमर्स, इस तरफ कितना ट्रैफिक बढ़ रहा है। लोग खाली अमेजोन पे काम नहीं करना चाहते, लोग खुद का भी ब्रांड आइडेंटिटी बनाना चाहते हैं। अगर अमेजोन से मैं और आप खरीदते हैं तो हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता कौन सेलर है कौन नहीं है, हम तो अमेजोन फुलफिल्ड और रेटिंग देखते हैं और एंड ऑफ द डे हम कस्टमर अमेजोन के हैं, उस सेलर के नहीं हैं। तो इस टाइप की चीज़ें लोगों ने डिस्कवर करनी चालू।
ये बात है 2018 की ना।
हाँ, 2017-18 ये वाला जो ट्रांजिशन चल रहा था, तो एक तरीके से लोगों ने रियलाइज़ किया कि उनकी खुद की आइडेंटिटी होनी चाहिए। तो जैसे जैसे वो वाली मार्केट बढ़ रही थी और हम भी इवॉल्व हो रहे थे कि हमने शिपिंग में हमें काफ़ी कुछ डेटा इंसाइट्स थे, हमें ये था कि क्या करना है क्या नहीं करना, और कोरियर कंपनी से हमने लोकल लास्ट माइल करा के काफ़ी देखा। फिर हमने उसी मॉडल में कोरियर कंपनी से इंटरसिटी भी चालू कराया। फिर एंड ऑफ द डे ऐसा हो गया कि पिकअप भी कोई और कर रहा है, डिलीवर भी कोई और कर रहा है, हम बस बीच में एक एग्रीगेटर हैं। बट हमें ई कॉमर्स की फुल डेप्थ नॉलेज है। जैसे ये हो गया लाइव जाने वाली चीज़ कि भाई इंस्टाग्राम पे भी शॉप्स बन रही हैं, फेसबुक पे भी शॉप्स आने वाली हैं, शॉपिफाई सर्च हो रहा है। दूसरा मार्केटिंग बहुत अन, मतलब अनऑर्गेनाइज इंडस्ट्री है India में, कहीं कोई पर ऑर्डर चार्ज कर रहा है, कहीं कोई कमीशन पे चार्ज कर रहा है, कहीं कुछ चल रहा है, सेलर्स को पता ही नहीं है कि उनकी मार्केटिंग ऑप्टिमाइज किन टर्म्स पे हो रही है नहीं हो रही है। तो काफ़ी ग्रे एरिया सा लगा, ये गोल्ड माइन लगी। तीसरी गोल्ड माइन लगी शिपिंग, जहाँ पे सेलर्स जो है उनका एनपीएस ख़राब हो जाता है, पूरा शिपिंग एक्सपीरियंस होता नहीं।
एनपीएस क्या हुआ?
मतलब नेट प्रमोटर स्कोर एक्सपीरियंस बोल लो कि उन
ठीक है, जिनको नहीं पता मैं अब समझा देता हूँ। होपफुली जब आप ये वीडियो देखोगे तब तक शायद हमारी एनपीएस की आ चुकी होगी वीडियो, नहीं आई होगी तो आ जाएगी कुछ इस सीरीज़ के अंदर। तो एनपीएस क्या होता है, एक रेटिंग सिस्टम होता है जहाँ पे आप अपने ऐप या फिर प्रोडक्ट को टेस्ट करते हो कि यूज़र्स को पसंद कर रहे हैं या फिर नहीं कर रहे हैं। जनरली ये फाइव ग्रेड या फिर टेन ग्रेड होता है। जैसे अगर आपने हमारी पापा न्यूज़ डाउनलोड करी होगी तो उसके अंदर रेट करने का ऑप्शन आता है, आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा। तो सारा डेटा हमारे पास बैकएंड में स्टोर हो रहा है और उसके बाद फिर हम चेक करते हैं कि कितने परसेंट लोगों ने हमको पाँच स्टार दिए, कितने परसेंट लोगों ने हमको एक स्टार दिए। उसके बिहाफ पे हम निकालते हैं कि हमारी ऐप का जो फीचर है वो सक्सेसफुल जा रहा है या फिर नहीं जा रहा है।
इसका एक दूसरा तरीका मैं ये बताना चाहूँगा, आपको ये पता चलेगा कि कितने लोग आपसे खुश हैं, कितने लोग जो है खुश हो सकते हैं और कितने लोग बहुत खुश हैं। तो जो खुश हो सकते हैं उनको खुश करने की तरफ आपको अपनी ऐप को अपग्रेड करना चाहिए कि आपकी ऐप में क्या है, और जो दुखी हैं उनके कंसर्न्स प्रायोरिटी पे सॉल्व करने चाहिए।
अगर मैं स्टार्टिंग की बात करके चलूँ तो स्टार्टिंग में आपने एपीआई दे दिया था?
हाँ, हमारा शुरू से ही टेक बेस्ड ही था, हमने ओपन एपीआईज रखी थी हमेशा, पाइथन जैंगो पे स्टैक था, माई सीक्वल यूज़ करते थे, फिर अब तो हम नो सीक्वल पे भी आ गए, अब तो काफ़ी वास्ट हो गई चीज़ें। पहले तो हमारी एक ऐप थी डिलीवरी बॉयज़ की, जहाँ ट्रैकिंग होती थी, डिलीवरी बॉयज़ को नोटिफिकेशन आती थी, उनको रूट प्लानिंग देते थे, route optim milk run model solve करते थे, फिर हब स्पोक मॉडल भी सॉल्व करा। तो एक थोड़ा हाइब्रिड सा मॉडल था, बट वो बहुत ऑपरेशनल इंटेंसिव था।
आप समझा दोगे, आपने दो टेक्निकल ऑपरेशनल वाली बातें करी, मिल्क रन और हब एंड स्पोक बहुत सारे लोगों को नहीं पता क्या होता है।
तो हब एंड स्पोक ये होता है कि आपके मल्टीपल वेयर हाउसेज हैं, ठीक है, आपने किस वेयर हाउस में जाके उठाना है और वहाँ से फिर उसकी रूट प्लानिंग कैसे करनी है। तो वो जो हब हो गए वो आपके वो हो गए वेयर हाउसेज, और स्पोक्स हो गए कि कहाँ कहाँ से आप बीच बीच में जाके इस वेयर हाउस पे लाओगे, पिकिंग यहाँ से, जैसे मान लो एक सर्कल बनाओ, उस सर्कल में हर जगह चार वो लगा लो हब्स, ये वेयर हाउस हो गए, और आपको डिलीवरी बीच में करनी है, तो कहाँ से आपको पिक करना है, कहाँ से आके आपको ड्रॉप करना है, कहाँ फिर पैसे कलेक्ट वाला भी होता है कि आपने यहाँ से जाके पैसे कलेक्ट किए फिर आपको वापस भी देने हैं, सीओडी भी होता है ई कॉमर्स में। तो ये वाला पूरा हब एंड स्पोक होता है। और मिल्क रन मॉडल तो इट्स मोर लाइक कि आप ऐसे सोच लो कि एक डिलीवरी बॉय नेटवर्क है, एक रूट है, ये चार वो है क्या नाम है पॉइंट्स, चार पॉइंट्स हैं जहाँ आपको डिलीवरी करनी है, उस चार पॉइंट्स तक आपका जाने का बेस्ट रूट प्लानिंग कैसे बनेगी, कि मतलब आपको बीच में खुद डायरेक्टली पूरा आपको करना है, या आपको पहले इस पॉइंट को जाना है या दूसरे दूसरे पे जाना है, या फिर यहाँ तक खुद करना है, इसके बाद हैंड ओवर कर देना है किसी को।
मिल्क रन बेसिकली क्या हो रहा है, मिल्क रन छोटे डिलीवरीज के लिए यूज़ हो रहा है। मतलब अगर मुझे पाँच हाइपर लोकल डिलीवरीज के लिए, तो क्या हुआ, एक लड़का गया, बाइक पे बैठा, सामान रखा, एक जगह से लिया और दूसरी जगह छोड़ दिया।
उसका रूट आप बना के दे रहे हो मिल्क रन में कि आपको जो है अगर आपके पास सौ ऑर्डर है और आपके पास पाँच किलोमीटर का रेडियस है और आपके पास दस डिलीवरी बॉय हैं, तो सबसे शॉर्टेस्ट पाथ में और शॉर्टेस्ट
ठीक है। तो ये आपका एआई कैलकुलेट कर रहा था।
नहीं, इसके लॉजिक होते हैं, आप बेसिकली इवॉल्व होते हो। एआई वाला पार्ट इसमें बाद में आया था, बट स्टार्टिंग में तो बहुत जुगाड़ से हमने लगाया था कि पहले कोई बंदा देखता था कि कैसे जा रहे हैं क्या जा रहे हैं, होने चाहिए, फिर उसको ऑटोमेट कर दिया था।
अच्छा ठीक है, मतलब आपने लोकेशन लोकेशन पे पहले मैनुअली देखा कि यार ये रूट बनना चाहिए, हाँ। फिर वो रूट उसको भेज दिया।
नहीं, उसमें देखो और चीज़ें भी होती हैं। कई बार आप ये देखते हो कि एक डिलीवरी बॉय है, अब आप देखो कि उसके पास एक बाइक है, उस बाइक पे वो इतना ही सामान कैरी कर सकता है। अब आप ई कॉमर्स में जाते हो, कोई आपको दस किलो का डब्बा दे देगा, कोई आपको आधे किलो का दे देगा, कोई आपको वॉल्यूमेट्रिकली इतनी बड़ी चीज़ दे देगा कि उसका वेट होगा आधा किलो, बट वो वॉल्यूमेट्रिक वेट मतलब लेंथ ब्रेड्थ हाइट के और डिवाइड बाय पाँच हज़ार इंटू वो उसमें, तो ये वाला जो वेट है ये उसका आ रहा है कि भाई उसकी पूरी बाइक ही भर गई। आप ऐसे सोचो कि अब उस कुछ नहीं ले जा सकता इसके अलावा, तो आपको इस टाइप की ऑप्टिमाइजेशंस भी पता चली।
फिर हब एंड स्पोक की अगर हम बात करके चले तो जैसे आप कभी कुछ ऑनलाइन मंगाते हो सामान, तो आपके पास नोटिफिकेशन आता है कि आपका माल निकल गया है, अब वो इस वेयर हाउस में पड़ा है, अब वो इस वेयर हाउस में आ गया है, अब वो इस वेयर हाउस में आ गया। हब एंड स्पोक बेसिकली यही है, अलग अलग बड़े बड़े वेयर हाउस बने हुए हैं। तो एक ऑपरेशनली चीज़ को सस्ते में पहुंचाने का तरीका है कि डायरेक्टली अगर एक बंदा हैदराबाद से एक प्रोडक्ट लेके आपके घर पे आएगा तो कॉस्ट ज़्यादा लगेगी। तो बेस्ट तरीका क्या है, जितने भी दिल्ली वाले प्रोडक्ट्स हैं वो सारे के सारे हैदराबाद फ्लाइट में डाल दिया, वो दिल्ली उतर गए एयरपोर्ट, फिर दिल्ली एयरपोर्ट से इन्होंने अलग अलग स्टेशन बना रखे हैं। जैसे एग्जांपल के लिए मैं रोहिणी में रहता हूँ दिल्ली के अंदर तो रोहिणी के अंदर इन्होंने एक सेंटर बना दिया। तो जितने भी रोहिणी के ऑर्डर हो गए वो सारे के सारे रोहिणी के सेंटर में पहुँच जाएँगे। फिर रोहिणी का लड़का निकलेगा वहाँ पे मिल्क रन वाला कंसेप्ट जो अभी तक हमने समझा है वो वाले से हम सारी जगह पे डिलीवर कर देंगे।
डिलीवर कर देंगे हाँ जी।
एक
ये लॉजिस्टिक्स में चलता ही है सब जगह।
ठीक है। एक मैं क्वेश्चन पूछना चाहूँगा जो कि मुझे लगता है कि हो सकता है फ्यूचर ड्रोन हब एंड स्पोक में आ सकता है। अभी सब मिल्क रन की बातें कर रहे हैं ड्रोन के अंदर। मुझे लगता है कि ड्रोन हम आ, इसमें यूज़ कर सकते हैं हब एंड स्पोक में। एग्जाम्पल के लिए गुड़गांव में टुंडे कबाब बहुत अच्छा मिलता है मुझे। मुझे रोहिणी चाहिए। पर वो यहाँ से यहाँ लाना इस फिजिबल नहीं है। तो आजकल ड्रोन आ गए हैं पाँच पाँच दस दस किलो पंद्रह पंद्रह किलो ट्रेवल कर सकते हैं। तो जितने रोहिणी के ऑर्डर हुए वो वहाँ से उसने ड्रोन ने लिया उसने रोहिणी के उसमें छोड़ दिया वेयर हाउस में। और वहाँ से ट्रैवल होके मेरे घर पे आ गया।
आप खुद सोचो कि कहाँ ज़्यादा टाइम लगेगा आपको।
हम्म।
वो जितने देर में वो टुंडे कबाब गुड़गांव से उस रोहिणी के वेयर हाउस में लाएगा फिर वो ड्रोन वर्थलेस हो गया ना एक तरीके से वो हब्स में ड्रॉप करता रहेगा।
हम्म।
इससे बेटर वो ड्रोन जो है आपको डिलीवरी ही कर दे।
पर वो एक एक को करना पड़ेगा। नहीं मतलब मैं ये कह रहा हूँ ड्रोन ने डिलीवरी करी वेयर हाउस पे। वेयर हाउस से लड़का डिलीवर कर रहा है जोमेटो वाला।
मतलब इसमें ना आपको ये देखना पड़ेगा आप ऑप्टिमाइज क्या करो। जैसे टुंडे कबाब में आप शायद ये ऑप्टिमाइज करो कि वो गर्म रहे या कोई आइटम।
नहीं मैं टुंडे कबाब नहीं कह रहा कि सिर्फ़ टुंडे कबाब के लिए नहीं आ रहा वो। वो बेसिकली आ रहा है जितने भी गुड़गांव के रेस्टोरेंट के जो ऑर्डर है आपने बुक कर दिया आपको स्लॉट मिल गया। स्टार्टिंग के अंदर इतने सारे ऑर्डर नहीं हो गए तो आपको दो बजे का स्लॉट मिल गया कि दो बजे आपका प्रोडक्ट वहाँ से निकलेगा। तो मान के चलते हैं हमारे पास में पचास ऑर्डर्स है जो कि रोहिणी में है जो गुड़गांव से आने हैं।
हाँ जी।
तो वो पचास के पचास ऑर्डर लेके चला है हमारे यहाँ पे रोहिणी में पहुँचा है फिर यहाँ से वो आपको लगता है ये चीज़ हो सकती है फ्यूचर में?
हाँ ये वाली चीज़ कर सकते देखो होगी तो डेफिनेटली होनी तो है ही बट कब होगी क्या होगी पहले ड्रोन्स आई थिंक लास्ट उस पर ज़्यादा टेस्ट होंगे कि वो लास्ट डिलीवरी कितनी
तो लास्ट में फिर लंगर मार के नहीं खींच लेंगे India में तो।
नहीं लंगर मार्केट तो नहीं बट ये थोड़ा देखो ऑप्टिमाइजेशन चलेगी ऐसे बोल लो।
जैसे एग्जांपल के लिए किसी ने अपने घर पे मंगाया साइड पीछे से घुस के ऊपर चादर डाल दी खींच के ले गया ड्रोन भी उसका गफार में खुलवा के अपना बिकवा दिया।
देखो ये ये तो एक थोड़ी वैसी प्रॉब्लम हो गई बट वैसे ड्रोन्स के साथ दूसरी प्रॉब्लम्स भी है ना कि उसमें अगर कैमरा वैमरा हो ना हो सिक्योरिटी रिस्क हो तार से अटक सकते हैं बहुत सारी और कॉम्प्लेक्सिटी भी है कि वो कहाँ कहाँ किस टाइप का इंफ्रास्ट्रक्चर है बिल्डिंग्स वगैरह का वहाँ पे कैसे वो काम करेगा नहीं करेगा।
तार से अटक सकता है। हम्म।
अभी ड्रोन्स को लेके बहुत क्वेश्चंस हैं। बट इवेंचुअली ये होगा।
तो आपको क्या लगता है कब तक कब तक होगा ये सॉल्यूशन?
ड्रोन डिलीवरी क्या पहले तो हमें ये ऑप्टिमाइज करना है कि जितनी भी व्हीकल्स हैं वो ईवी पे मूव हो जाए। पहले आई थिंक ईवी होगा फिर उसके बाद ड्रोन आएगा बट ऐसा नहीं होगा कि खाली ड्रोन हो रहा है।
हम्म।
मतलब it would be mix of all three kind of things कि जो है वो भी होगा थोड़ा उसमें और ऑप्टिमाइजेशन होके कहीं कहीं ईवी वाली व्हीकल्स आ जाएंगी फिर और थोड़ी ऑप्टिमाइजेशन होके जहाँ पे ड्रोन सक्सेसफुली चीज़ें कर सकते हैं वहाँ ड्रोन्स आ जाएंगे।
हम्म। तो अगर मैं बैक टू आपकी कंपनी के ऊपर आता हूँ तो कंपनी के अंदर आपने बताया ऑपरेशंस अलग बंदा देख रहा है मार्केटिंग अलग बंदा देख रहा है और आप टेक देख रहे हो।
हाँ जी।
तो over the period of time आपने टेक डेवलप किया उन्होंने अपनी सेल्स टीम बिल्ड की होगी ताकि न्यू ऑनबोर्ड कर सके बंदों को और जो ऑपरेशंस वाले हैं उनका तो काम हमेशा से ही वही रहा है।
हाँ जी। हाँ।
<laughs> ज़्यादा से ज़्यादा घुसना कि कैसे सिस्टम को और अलाइन किया जा सकता है।
नहीं नहीं उनका
पर अगर मैं सेल्स की बात करके चलूँ मार्केटिंग की बात करके चलूँ तो ऑन बोर्डिंग अब कैसे हो रही है? स्टार्टिंग के अंदर तो फ़िज़िकल हो रहा होगा। बड़े ब्रांड्स को अप्रोच किया आपने अपना आइडिया पिच किया कि हम ऐसा कर रहे हैं उनको ऑन बोर्ड कर लिया। अभी के टाइम पे कैसा हो रहा है?
मतलब जब हमने स्टार्ट किया तो हमने एंड जब इस मॉडल पे आए कि पूरे एंड टू एंड हम लोग एक शिपिंग का स्टैक है कि बेसिकली हम पेपैल फॉर शिपिंग है और सारी इंटेलिजेंस हमारी है, तो हम बड़े brands like you said but start बड़े ब्रांड से किया, वॉल्यूम बिल्ड की, कोरियर कंपनी से रेट नेगोशिएट करे, अपना मार्जिन भी सेट किया।
हम्म। हम्म। ठीक है।
फिर उसके बाद हमने अब और ऐसा वो किया कि अब हमें लोगों से बात करने की ज़रूरत ना पड़े ऑनबोर्डिंग के लिए। लोगों की प्रॉब्लम्स में हर चीज़ में एक बंदा मैनुअली इन्वॉल्व हो रहा है, इसको कैसे ख़त्म किया जाए। तो सेल्फ सर्व ऑनबोर्डिंग की तरफ हम बढ़े और अब हमारे पास महीने के thousand plus customers self onboard हो रहे हैं।
डिजिटल मार्केटिंग भी चल रही है इसके अंदर?
हाँ, डिजिटल मार्केटिंग भी चल रही है, इसमें एंगेजमेंट एक्टिविटीज़ भी चल रही हैं, इसमें थोड़ी नोटिफिकेशंस भी चल रही हैं, इसमें क्रॉस सेलिंग भी चल रही है, काफ़ी कुछ चल रहा है।
ठीक है। हम्म। ठीक है तो अभी आपका वेब बेस है ऐप बेस भी है?
हाँ, वेब बेस्ड भी और एंड्रॉयड ऐप है, आईओएस ऐप नहीं है।
ऐसा क्यों?
अभी हमने पहले अभी रिसेंटली बनाई है तो
आपको लगता है कि ऐप की ज़रूरत ही नहीं है?
देखो ऐप की ज़रूरत हम खुद फिगर आउट कर रहे हैं कि ऐसा नहीं कि बनाने के लिए बना दी, उसे आपकी जो मेन वैल्यू एड ऑन जिस दिन क्लियर होगा उस दिन इस एंड्रॉयड ऐप को भी स्केल करेंगे और आईओएस भी बना देंगे।
हम्म। हम्म।
अभी हम फिगर आउट कर रहे हैं।
तो अभी के लिए अगर चाहते हैं तो वेब ऐप बनाई है या फिर प्रॉपर जावा बनाई है?
वेब ऐप तो है ही अपनी, शुरू से ही है।
ठीक है तो अभी पूरी जावा पे बनाई है किस पे बनाई है?
नहीं नहीं, पाइथन मतलब फ्रंट एंड रिएक्ट पे है, बैक एंड पाइथन पे है।
ठीक
जैंगो एक एमवीसी फ्रेमवर्क है पाइथन का, वो यूज़ हो रहा है।
ठीक है
नोड भी है, मोंगो नो सीक्वल डेटाबेसेस हैं वो भी हैं कई जगह, कुछ जगह माई सीक्वल पे चल रहा है।
ठीक है ठीक है तो अभी जब
हाँ, और डेटा साइंस वाला पार्ट भी है काफ़ी।
जब ये कोविड आया तो क्या फ़र्क पड़ा?
कुछ नहीं, वही ज़ीरो हो गया था सबके सारे बिजनेसेस की तरह, बट फिर जब रिज्यूम हुआ तो हमने वही ब्रेक लिया और ये ये देखा कि क्या चीज़ सही कर सकते हैं, क्या चीज़ और आगे बढ़ा सकते हैं, किन चीज़ों पे फोकस करना चाहिए, किन चीज़ों पे फोकस नहीं करना चाहिए।
हम्म।
टीम के साथ और वो स्ट्रॉन्ग मतलब बॉन्ड स्ट्रॉन्ग किया कि हम लोग और कैसे टुगेदर एक और बड़ी कंपनी ग्रो सकते हैं।
सैलरी कट हुई थी। सैलरी कट हुई थी।
सिर्फ मैनेजमेंट ने ली थी, टीम की नहीं की थी किसी की भी,
ठीक है। ठीक है और कोई फायरिंग वायरिंग टाइप्स?
फायरिंग भी नहीं हुई थी,
अगर अभी फ्यूचर में हम फिर से लॉकडाउन देखते हैं तो?
नहीं होगी अभी भी फायरिंग। मतलब देखो फायरिंग जैसी अंडर परफॉर्मेंस वाली चलती रहती है, जो कोई महीने दो महीने में कोई एक आध बंदा, तो वैसी चलती रहेगी, बट हाँ वो वैसी कोई नहीं होगी।
अगर मैं स्टार्टिंग से रेवेन्यू टर्म्स की बात करके चलूँ तो स्टार्टिंग से प्रॉफिटेबल थे?
नहीं, वो ऑपरेशन वाले मॉडल में जब ये फर्स्ट माइल हटाया, लास्ट माइल खुद से हटाया, एक टेक प्लेयर टेक प्लेटफॉर्म बने, तब प्रॉफिटेबल होने स्टार्ट हुए, जस्ट मतलब ब्रेक इवन हुए 2018 2019 मान लो आप।
अभी आने शुरू हो गए? ठीक है। ये कब की बात कर चलूँ कितना टाइम हो गया? मतलब ऑलमोस्ट चार साल लग गए।
हाँ, चार साल ऐसे चलते रहे कि बिल्कुल नो प्रॉफिट नो लॉस या थोड़ा लॉस टाइप, प्रॉफिट की तरफ नहीं है।
तो अभी तक ये सीड वाला फंड ही चल रहा था।
हाँ, वही चल रहा था।
मतलब बहुत बड़ी फंडिंग मिल गई थी क्या सीड में?
नहीं नहीं, कोई इतनी हाँ ले रहे थे बट बहुत कम ना के बराबर टाइप।
तो सैलरी ले रहे थे फाउंडर्स? ठीक है। उसके बाद जब पहला रेस किया वो पैसा कहाँ लगा?
वो पैसा वैसे लगा कि टेक प्रोडक्ट डेवलपमेंट में लगा, टीम हायरिंग में लगा, हाँ प्रोसेस प्रोसेस एक्सीलेंस सेट करने में लगा, थोड़ा मार्केटिंग ब्रांडिंग में बजट आया वहाँ पे लगा।
ठीक है। वैल्यूएशन कितनी थी उस टाइम पे?
मतलब वैल्यूएशन यार थोड़ा अभी वैसी चीज़ें हैं अनडिस्क्लोज रख सकते हैं। हाँ बट आप ऐसा सोचो कि पहले हमें थ्री एक्स मिला, अगला राउंड फोर एक्स पे मिला, अब इस बार कोशिश करते हैं five and half six X पे मिल जाए।
कस्टमर्स कितने हैं इस टाइम पे?
हमारे पास अभी टोटल एक्टिव कस्टमर्स तो फिफ्टी थाउजेंड है।
और अगर हम स्टार्टिंग से बात मान के चले तो किस तरीके से बढ़ा?
मतलब ऐसे सोचो कि शुरू से लेके आज तक फिफ्टी थाउजेंड सेलर्स हैं जिन्होंने हमारे साथ काम किया है।
ठीक और वो एक्टिव है?
मतलब उसमें से आप ये मानो डेली एक्टिव अभी पाँच हज़ार टाइप होंगे, बट डे मंथ में थोड़े थोड़े ऑर्डर देने वाले मिल के फिफ्टी थाउजेंड हो जाते हैं।
ठीक है तो कुछ अभी आपने कभी एनालाइज किया है कि कितने नए स्टार्टअप्स मंथली शुरू हो रहे हैं आपके पास आ रहे हैं और वो कितने टाइम के बाद बंद हो जाते हैं? उन मतलब उनकी एक लाइफ साइकिल क्या हो रहती है? क्योंकि बहुत सारे लोगों को आज के टाइम पे डी टू सी ट्रेंड में है तो सबको डी टू सी शुरू करता है पर बिजनेस उतनी आसानी से होता नहीं है। वो करते हैं दिक्कतें आती है और हार मान लेते हैं। तो कितने परसेंट ऐसे लोग आपको ऐसा कभी एनालाइज किया हो तो?
हाँ यार ये तो वैसी चीज़ है, बहुत ब्रेड एंड बटर है Pickrr के लिए।
हाँ।
आप ऐसे सोचो कि हमारे ना तीन टाइप के कस्टमर हैं, एक है लॉन्ग टेल, एक है एसएमई, एक है एंटरप्राइज।
ठीक है। ठीक है। ठीक है।
लॉन्ग टेल में वो दो टाइप के कस्टमर है, एक जिन्होंने आज सोचा कि कल कुछ बेचते हैं ऑनलाइन, एक है जिन्होंने ये एक महीने पहले सोचा था और अब या तो उन्हें दिख रहा है कि वो बंद होने वाले हैं या उन्हें दिख रहा है कि दे कैन स्केल अप.
हम्म। हम्म। ठीक है।
ठीक है, तो यही हमारे लिए चैलेंज आता है कि हम इन इन दोनों कस्टमर को, पहले वाले को इस स्टेज तक पहुंचाएं कि इन्हें ये दिखे कि ये बढ़ा सकते हैं, कि इन्हें चेंज करना चाहिए, और जो बढ़ाने वाले आंसर जिसका हो उसका उसको हम एसएमई में शिफ्ट कराएं।
हम्म। ठीक है। ठीक।
एसएमई वो होते हैं जो इस स्टेज से बढ़ के आके एक थोड़ा एमवीपी वैलिडेशन होता है ना कि हमने कुछ बनाया, उसकी वैलिडेशन हो गई, अब इसे स्केल कैसे करना है।
ठीक है।
जैसे लोग बोलते हैं ना जीरो टू वन की जर्नी हो गई, फिर वहाँ पे जब वो एसएमई बन जाते हैं कि उन्होंने वन वाली जर्नी कर ली, अब उन्हें एंटरप्राइज बन के वन टू टेन वाली जर्नी करनी होती है कि अब हम टेन एक्स कैसे होंगे।
हम्म। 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 ठीक
ठीक है, तो हम ये कोशिश करते हैं कि बढ़ाने वाला एसएमई में आए और एसएमई में भी एसएमई एक बार कोई आ जाता है ना, देखो उसका लाइफस्टाइल बिजनेस तो बन जाता है, उसको ये दिख जाता है, वो आएगा ही तभी जब वो यहाँ पे जब लॉन्ग टेल में था तो प्रॉफिटेबल एंड हुआ। तो एसएमई आने के बाद अब वो बंदे को ये तो पता है कि या तो मैं थोड़ा थोड़ा पैसा बनाता रहूँ या मैं एक बड़ी कंपनी बनूँ, मैं स्केल करूँ, मैं एक बहुत बड़ा नाम भी बनाऊँ।
ठीक है।
तो जब वो उस तरफ जाते हैं तो वो एंटरप्राइज में आ जाते हैं।
ठीक है। ठीक है।
ठीक है, तो अब ऐसे सोचो कि अगर मैं बोलूँ कि ई कॉमर्स में लगभग एक लाख एसएमई है, ठीक है, लॉन्ग टेल जो है इसमें लगभग बीस लाख सेलर है, ठीक है, बीस लाख लोग हैं और हर महीने कम से कम आई वुड से बीस से पच्चीस हज़ार, हाँ आई मतलब ईयर ऑन ईयर आप ये मान के चलो दस लाख सेलर ऐड हो रहे हैं, आठ से दस लाख सेलर ऐड हो रहे हैं और लगभग आई थिंक अगर आप ऐसे सोचो फिफ्टीन परसेंट सेलर डाई हो जाते हैं इधर लॉन्ग टेल में।
ठीक है। ठीक है। हम्म। ठीक है और जा भी रहे ओके।
हाँ, मतलब मोर्टेलिटी रेट अगर आप निकालोगे लॉन्ग टेल का तो फिफ्टीन परसेंट निकल के आएगा।
और अगर एस की बात करके चले तो?
एसएमई में मोर्टेलिटी रेट हार्डली मतलब एक दो सेलर टाइप, मतलब बहुत नेग्लिजिबल है।
और एंटरप्राइज
एंटरप्राइज में होता है क्योंकि वहाँ पे फिर एक पॉइंट के बाद बर्न नहीं हो सकता क्योंकि आपका स्केल इतना हो जाता है, अगर आपने फंडिंग उठा ली तो ठीक है, नहीं तो फिर आपको पिवट्स मार, मारने पड़ जाते हैं।
हम्म। ठीक है वहाँ पे कितना होता है?
बट एंटरप्राइज आपके ज़्यादा कस्टमर होते ही नहीं है।
हम्म।
India में ज़्यादा से ज़्यादा दस से पंद्रह हज़ार एंटरप्राइज कस्टमर होंगे। एंटरप्राइज कस्टमर वो हैं जिनकी मंथली ई कॉमर्स जीएमवी जो है, आप ऐसे सोचो कि वो पंद्रह हज़ार से ज़्यादा ऑर्डर कर रहे हैं, डेढ़ करोड़ मतलब एक करोड़ प्लस मंथली जीएमवी है।
हम्म। हम्म।
कितने कस्टमर होंगे आपके हिसाब से India में ऐसे? तो उनमें मोर्टेलिटी रेट वैसा होता है कि स्केल किया बट अब और
परसेंटेज वाइज उसका भी आपने कभी देखा है कितना परसेंट होता है?
मतलब हमारा, हम जो अपने उसमें देखते हैं, हम एंटरप्राइज के लिए तो बस खाली एक consulting software plus optimization software है।
ठीक है।
हमारी मेन वैल्यू ऐड जो है ना लॉन्ग टेल से एंटरप्राइज तक पहुंचाने में है।
ठीक है वो क्या है वैल्यू ऐड समझाओगे तो?
तो बेसिकली ये है कि देखो कहाँ पे स्टार्टअप मरते हैं, कहाँ इनकी पीएनएल ख़राब होती है, लॉजिस्टिक्स में ख़राब होती है, एक्सपीरियंस में ख़राब होती है, ठीक है, कि ये अपना ब्रांड नहीं मैच्योर कर पाते, जो चीज़ें अमेज़न फ्लिपकार्ट करते हैं वो ये चीज़ें नहीं कर पाते, इनके पास इतना अनेबलमेंट नहीं है, टेक नहीं है, आ, इतनी इतनी टीम रखने की कैपेबिलिटीज़ भी नहीं है, और ना ही इनके पास इतना टाइम होना चाहिए कि ये सारा दिन बस इन्हीं हैसल्स में टाइम कंप्लीट कर लें।
हम्म।
तो हम क्या करते हैं, हम इन्हें बोलते हैं कि आप बस किसी भी जगह जहाँ आपको लगे आप अपनी शॉप खोलो, उस शॉप को हमसे कनेक्ट करो, हम आपका वेयर हाउसिंग भी आपसे हटा देंगे कि वेयर हाउसिंग भी हम प्रोवाइड करवा देंगे, और वेयर हाउसिंग में हम हब स्पोक में भी एक इंटेलिजेंस डाल देंगे कि अगर आपकी डिमांड बैंगलोर से आ रही है तो आपके एसक्यू बैंगलोर में ही रख देंगे, आपको दिल्ली, उदयपुर, जम्मू कश्मीर या नॉर्थ ईस्ट से डिस्पैच करने की ज़रूरत नहीं है।
और आपके कस्टमर को बिल्कुल बेस्ट एट में वो ऑर्डर डिलीवर करवाएंगे, जल्द से जल्द डिलीवर करवाएंगे, उसकी सहूलियत से करवाएंगे। अगर वो कहेगा मुझे कल चाहिए तो कल मिलेगा, वो कहेगा आज चाहिए तो आज मिलेगा, वो कहेगा चार दिन बाद चाहिए तो चार दिन बाद मिलेगा। ये पूरा हैसल आप हम पे छोड़ दो। इसमें आपको हम कॉस्ट रिडक्शन देंगे, हम आपका रिटर्न जो एक बहुत बड़ी सरदर्दी है ई कॉमर्स में, इसको इसको मिनिमाइज़ करेंगे।
कैसे?
यही इन्हीं चीज़ों से कि हम उसमें कोरियर कंपनी बेस्ट सेलेक्ट कर लेते हैं पहले ही उस रूट के लिए on the basis of past trends, और फिर उसके बाद हम एंड कस्टमर प्रोफाइलिंग भी देखते हैं कि ये एंड कस्टमर जो है इसके फ़ोन नंबर ठीक है नहीं, ये एड्रेस जो है ये डिलीवरेबल है या नहीं है। तो हम ना ऐसे करके ना आपके नहीं नहीं पूरा प्रोडक्ट से चेक होता है।
ये मैनुअल चेक हो रहा है नंबर और एड्रेस।
तो अगर आपके सौ ऑर्डर है तो आपको हम बोलते हैं आप ये नब्बे डिस्पैच कर दो, दस मत करो, इन दस पे ना आप सेकंड लेवल ऑफ फिल्टरिंग करो, या तो इन्हें कॉल करो, इनसे एड्रेस कंफर्मेशन लो, इनके फ़ोन नंबर ठीक कराओ।
ठीक है। हम्म। ठीक है।
तो उन दस में से ना जनरली आठ लोग RTO करने वाले होते हैं, तो आपका सौ में से आठ RTO रिटर्न हम हो गया ख़त्म।
हम्म। ठीक है।
ये आठ, इन आठ ऑर्डर में आप ऐसे सोचो आप सौ रुपये पर ऑर्डर शिपिंग के देते हैं एवरेज, तो आप आठ सौ रुपये खर्चते, ठीक है, और आपका प्रोडक्ट जो है फंस जाता पंद्रह बीस दिन के लिए।
हम्म। हम्म।
अब आप छोटे सेलर हो, इतनी कहाँ कैश फ्लो होता है कि मैं आठ सौ रुपये लूज़ भी करूँ जिसमें मुझे कुछ नहीं मिलना, ठीक है, और फिर मैं अपनी प्रोडक्ट इन्वेंट्री भी स्टक करूँ।
हम्म। हम्म।
तो इतनी बैंडविड्थ यहाँ नहीं होती, इतनी बैंडविड्थ एसएमई और एंटरप्राइज में हो सकती है।
और अगर मैं RTO की बात करके चलूँ तो कितना परसेंट रहता है आपके हिसाब से?
वो भी कैटेगरी टू कैटेगरी है। एपरल्स वगैरह में generally thirty five thirty percent returns होता ही होता है।
ठीक है।
इलेक्ट्रॉनिक्स में भी thirty to forty percent returns होता ही है। हेल्थ केयर टाइप्स के जो प्रोडक्ट्स हैं और कॉस्मेटिक्स टाइप के जो प्रोडक्ट्स हैं, इनमें जनरली टेन टू थर्टी परसेंट के बीच के डिफरेंट डिफरेंट टाइप के रेंजेस हैं। उसके अलावा आप जितने एस्टैब्लिश ब्रांड हो जाते हो, जितना ज़्यादा आप जो बेसिकली ऑफलाइन टू ऑनलाइन आए ना, उनका रिटर्न कम होता है।
जो पहले से नाम है उनका।
हाँ, जिनका पहले से बहुत नाम है उनका रिटर्न आठ सात आठ परसेंट होता है।
अगर अभी आपने जो तीन बताए थे लॉन्ग टेल, एसएमईज और एंटरप्राइज, अगर इन तीनों के RTO की बात करके चले तो इन तीनों में भी फ्लक्चुएशन आता होगा।
हाँ, लॉन्ग टेल में यार ऑर्डर वॉल्यूम ही नहीं होता, आपका बिजनेस स्टार्ट हुआ होता है जनरली वैसा होता है, बट हाँ और लॉन्ग टेल में भी RTO होता है, मतलब in general twenty percent type का रहता है हमारा जो चल रहा है।
ठीक है।
एसएमई में मतलब ये सिर्फ वो है जो हमसे शिप करते हैं उनका पता है मुझे।
ठीक है।
एसएमई में ये नंबर ट्वेंटी एट परसेंट टाइप है, एंटरप्राइज में नंबर थर्टी फाइव परसेंट type है।
ठीक है। मतलब जितना बड़ा बिजनेस उतना ज़्यादा RTO.
आप ऐसे सोचो ना, आप स्केल कैसे करोगे ई कॉमर्स में India में? आप खाली प्रीपेड ओनली तो स्केल कर नहीं सकते।
हम्म।
स्केल क्या होगा? सीओडी, ठीक है, जहाँ आप सीओडी खोलोगे आपके बायर्स बढ़ जाएंगे, जहाँ आपके सीओडी पे बायर्स बढ़े आपका रिटर्न बढ़ गया।
हम्म। हम्म।
तो अब अब आप सीओडी पे बायर्स बढ़ के बायर्स बढ़ा रहे हो जो आप अपना मार्केटिंग, आप खुद आप भी मार्केटिंग बैकग्राउंड से हो तो आपने देखा ही होगा कि आपके कैंपेन बेस्ट सीओडी ऑर्डर पे ही चलते होंगे, प्रीपेड के कैंपेन सब खुद ही हाथ खड़े कर देते होंगे कि यार ये तो इसमें तो सीपीएस बहुत ज़्यादा आएगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
हाँ बट जब वहीं सीओडी में आपकी C P S twenty percent of what it is in prepaid आएगी।
हम्म।
और स्केल भी ज़्यादा होगा। फेसबुक वगैरह के भी जो मैकेनिज्म होते हैं एड्स के, वो लर्न जो वो लर्न करते हैं ही करते हैं ना, कहाँ से ज़्यादा इंप्रेशन आ रहे हैं, वो और ज़्यादा ऐड फेंकते हैं, उन्हीं के लुकल लाइक्स को ज़्यादा दिखाते हैं, उसी तरफ ज़्यादा एंगेजमेंट एक्टिविटी डीप करते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
बंद होती है।
कॉलिंग सर्विस भी आप देते हो क्या? जैसे अभी आपने कहा कि वहाँ पे फ़िल्टर हो जाएगा, सौ बंदे हैं, जो दस बंदे हैं वहाँ पे एक लेवल आ जाएगा कि भाई ये बंदे शक के दायरे में है, दया कुछ तो है।
हम देते हैं। हाँ, ये अस्सी परसेंट वो बंदे नहीं लेते।
हाँ तो उस अगर मान लो मैं ये भी एंड टू एंड आपसे ही जाता हूँ।
हाँ तो ये भी हम देते हैं। आप हम हमसे हमारे थ्रू कॉलिंग कर लो, हमारे थ्रू उन्हें व्हाट्सएप भेज दो, फिर वहाँ से कंफर्मेशन ले लो, कुछ एक डबल चेक ज़रूर करो।
ठीक है। ठीक है, तो आप अब और क्या हेल्प कर रहे हो मेरी इसके अलावा?
एक तो ये वाली हेल्प, और ये हेल्प आपकी और डीप लेवल करेंगे। अभी हाई है जैसे, फिर मीडियम का भी देंगे, फिर वहाँ पे भी और एंगेजमेंट एक्टिविटी बढ़ाएंगे।
ठीक है।
इसके अलावा हम आपसे कोरियर से डील नहीं करने देते, आपके लिए हम ही कोरियर हैं। आपने उस Pickrr को शिपमेंट दे दिए, Pickrr देगा जिस भी कोरियर को देने, Pickrr सारी हैसल मैनेज करेगा। आपको end to end visibility.
अगर रास्ते में कोई भी प्रोडक्ट लॉस होता है फिर?
Pickrr liable है, जो भी कॉन्ट्रैक्ट आपने साइन किया Pickrr के साथ उस पर।
क्योंकि बहुत सारे लोगों की ये कंप्लेन आती है कि यार India के अंदर जो लॉजिस्टिक वाले हैं वो खो देते हैं प्रोडक्ट रास्ते में और उसकी वजह से हमको लॉस हो जाता है।
लॉजिस्टिक वाले ना आपको तीन चार हज़ार रुपये ज़्यादा नहीं देंगे लॉस करने पे।
हम्म। ठीक है।
डैमेज जो है उस पर आपको लॉजिस्टिक वाले नहीं देंगे।
हम्म।
अगर आपने प्रोडक्ट खो दिया है, लॉजिस्टिक वालों ने उन्होंने लॉस डिक्लेयर कर दिया तो आपको लॉस का पैसा मिल जाएगा। बट अगर कुरियर वाले आपके पास जब प्रोडक्ट आया और आपने वो एक्सेप्ट कर लिया और वो डैमेज था और आपने उसमें वीडियो वीडियो नहीं बनाई, प्रूफिंग नहीं दी, तो आपको कुरियर वाले क्लेम नहीं देंगे।
हम्म। हम्म।
बट इन एनी केस ये सब कुछ तीन चार हज़ार रुपये तक की कैप का है, इससे ऊपर आपको इंश्योरेंस पे जाना चाहिए।
ठीक है। ठीक है। ठीक है, तो वो अभी आप प्रोवाइड करते हो?
हाँ वो भी हम प्रोवाइड करवाते हैं।
और वो कितना परसेंट होता है?
मतलब जनरली वो डिपेंड करता है, point eight to two percent type का होता है डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज में।
ठीक है।
और फिर वो आपको हर ऑर्डर पे देना पड़ेगा ना।
हाँ।
आप वो जो इंश्योरेंस इंडस्ट्री नॉर्मली चलती है कि आपको तो हर ऑर्डर पे देना पड़ेगा, आपको खोएगा एक या दो, आपको थोड़ा वही डेटा से चलना चाहिए।
हम्म।
मैं कहूँगा कि आपका खोता कितना है, किस रेंज का खोता है, क्या आउटलायर है उसमें।
ठीक है। हम्म।
अगर वो एक ट्रेंड बन गया है तो आपको इंश्योरेंस भी लेना चाहिए, क्योंकि वहाँ पे फिर आप ये कॉस्ट देखना कि अगर आपके हज़ार ऑर्डर पे आप दो परसेंट दे रहे हो।
हम्म। पर ये खो रहा है, इसका रीज़न क्या है? ये आपकी गलती है? एज अ सेलर मेरी गलती तो नहीं है, मैंने तो भेज दिया, अब बार बार खो रहा है।
हाँ यार देखो, खोने में ये होता है ना, अब एक पार्सल दिल्ली से केरला जा रहा है और ऐसा नहीं अकेला जा रहा है, बहुत सारे चीज़ों के बीच में जा रहा है, डायनेमिक्स में जा रहा है, मल्टीपल टच पॉइंट्स हैं, वेयर हाउसेज में ट्रांजिट हो रहा है, ट्रकों में जा रहा है, कहीं फ्लाइट से जा रहा होगा, फिर डिलीवरी बॉयज़ के भी हाथ में जा रहा है।
हम्म। हम्म।
तो खोने की प्रोबेबिलिटी हाई होती है, मतलब ज़ीरो नहीं हो सकती जहाँ इतने टच पॉइंट्स हैं।
हम्म। कितना परसेंट रहता है?
यार देखो, लास्ट मंथ हमने कुछ पैंतीस लाख शिपमेंट किए थे।
ठीक है।
उन पैंतीस लाख शिपमेंट में से हार्डली कुछ चार सौ शिपमेंट खोए थे।
मतलब बहुत नॉमिनल अमाउंट है। और यहाँ पे एक और बहुत बड़ी प्रॉब्लम देखिए, वेट discrepancy. लोग कहते हैं कि यार वॉल्यूमेट्रिक वेट जो आपने मेरे को बताया, कहते हैं यार जब यहाँ से जा रहा है तो वॉल्यूमेट्रिक वेट कुछ और है, पर महीने के एंड में जो बिलिंग आ रही है उसमें वॉल्यूमेट्रिक वेट कुछ और आता है, तो ये क्या प्रॉब्लम है?
यार ये भी ना टू वे प्रॉब्लम है। कई बार ऐसा होता है, आप एक मान लो मास्क भेज रहे हो, आपने उसे फ्लायर में डाल दिया, फ्लायर के एजेस आपको पता ही है, अब जो वो सॉर्टर होता है उसने कैप्चर कर लिया, उसने उसे वॉल्यूमेट्रिकली एक किलो में दिखा दिया, ये तो हो गई जेन्युइन प्रॉब्लम।
हम्म। हम्म।
दूसरा, वेट ना रेट से बहुत टाइड अप है शिपिंग में, शिपिंग कॉस्ट और वेट ना डायरेक्टली कोरे मतलब प्रोपोर्शनल है।
हम्म।
तो आधे किलो की शिपमेंट पे आपका एक्स लगता है तो आपका 1.6 या 1.7 एक्स लगेगा एक किलो की शिपमेंट पे, टू एक्स भी लग सकता है।
एग्जाम्पल लेके चलते हैं, अ, मेरी मर्चेंडाइज है, ठीक है, मेरे पास सौ पीस पड़े हैं, मैंने आपको दे दिए विदाउट पैकिंग, मैंने आपको कहा ये ले जाओ।
हाँ। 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 नहीं, बट हम पैकेज ही ले जाते हैं।
अच्छा।
अब हम पैकेजिंग जो है, अगर आप हमारा वेयर हाउस में रखवा रहे हो तो हम पैकेजिंग करेंगे।
ठीक है, मैंने आपको वेयर हाउस के लिए दे दिया, वेयर हाउस का कुछ कॉस्ट है, वो कितना कॉस्ट होता है?
हाँ जी, वो भी डिपेंड करता है कि आप कितना इनवर्ट करोगे, फिर वो इनवर्ट प्लस आउटवर्ड करके मोर और लेस पंद्रह से सोलह रुपये पर शिपमेंट आपको कॉस्ट पड़ता है, जिसमें पैकेजिंग प्लस शिपिंग, मतलब शिपिंग नहीं, शिपिंग की कॉस्ट नहीं, शिपिंग कराना, डिस्पैच, लेबलिंग, ये सब तीन चार चीज़ें कवर हो जाती है।
ठीक है, मतलब
स्टोरेज भी, इनवर्ड भी, आउटवर्ड भी, रिटर्न मैनेजमेंट भी।
तो यही मान लो पंद्रह रुपये ये लग जाएगा, ठीक है।
हाँ।
तो मैंने क्या किया, मैंने अपनी सारी की सारी टी शर्ट आपको दे दी, मैं कहा ये आप रखो, ऑर्डर आएगा अपने आप करते रहना।
हाँ। ये आप जो केस ले रहे हो ना, इस केस में आपका वेट ठीक ही आएगा ना, क्योंकि हम ही शिपिंग वाले हैं और हम ही पैकेजिंग वाले हैं, तो हमारे तो जो पैक होके जाएगा वो जाएगा।
अब दूसरी साइड पे मैं खुद से कर रहा हूँ, सेम पैकेजिंग हमेशा करके भेज रहा हूँ, तो लॉजिकली इसको हमेशा सेम मानना चाहिए।
आप खुद से करोगे जब तब। हाँ, हाँ। अगर आप ये कर रहे हो तो आपका हमारे केस में हम इसे कैसे सॉल्व करते हैं, हम ना एस क्यू मैट्रिक्स बना लेते हैं कि एक बार हमें ये प्रूफ हो गया ना कि आपका, हमारा और कोरियर का तीनों का वेट सेम है, ठीक है, तो हम उसे स्टोर कर लेते हैं ताकि, और हम कोरियर से कहते हैं कि डेविएशन नहीं होगा।
ठीक है। हम्म। हम्म। और ये कैसे ये कैसे होगा?
मतलब ऐसे होगा, आपने आपने जो हमें प्रोडक्ट दिया, आपने बताया जी आधा किलो, कोरियर ने हमें जब सॉर्टर से इमेज दी उसने हमें बताया एक किलो, कई बार आधा किलो, तो कोरियर ने दस पार्सल थे आपके, नौ में बताया आधा किलो, एक में बताया एक किलो, तो हम कोरियर से वो एक किलो वाला एक ठीक करवाते हैं, सब पे आधा करते हैं और एक फिक्स कर देते हैं कि अब ये हमारा वेट हो गया कि सेलर और कोरियर का मैच हो गया, ठीक है, और ये वे ये एस क्यू फिक्स है, अब इस एस क्यू पे कोई discrepancy एंटरटेन नहीं होगी।
ठीक ठीक हम्म।
बट अगर कल को जाके कभी ये दोनों मैट्रिक्स हिलते हैं कि आपका आधा किलो एक दस पार्सल पे, कोरियर का एक किलो नौ पार्सल पे, तब हम इंस्पेक्शन करते हैं और जनरली उसमें निकलता है कि आपने कुछ पैकेजिंग में चेंज किया है।
ठीक, और पैकेजिंग में चेंज ना हो तो?
तो नहीं होगा,
एग्जाम्पल के लिए मान के चलते हैं, अगेन वही टी शर्ट वाला सामान, वही टी शर्ट वाला सीन है।
ट्रेंड पे चलता है ये पूरा फंडा। हाँ।
अब मैंने आपसे भेजा और मैंने सौ ऑर्डर्स भेजे, सौ ऑर्डर में से दस में इशू आया।
हम्म।
अब मैं आपके पास कंप्लेन रेज करता हूँ कि यार ये दस में इशू आया, आपने उसको चेक किया अपने एंड से, ठीक है, और चेक करने के बाद आपको मैं सही लगा।
हम्म। अब कोरियर पार्टनर से हमारा क्या होना हुआ, हम आपका रिवाइज कर देंगे। देखो हम कोरियर पार्टनर से सॉर्टर इमेज भी लेते हैं, बहुत सारी चीज़ें तो हम खुद ही मैच करके सॉल्व कर देते हैं।
ठीक ठीक
कुछ डिस्प्यूटेड केसेस होते हैं जिनमें थोड़ा टाइम लग जाता है, पाँच सात दिन का, क्योंकि कोरियर भी ऑडिट करता है उस केस में, कुछ केस में हम भी ऑडिट करते हैं।
हम्म।
बट इसमें Pickrr का वैल्यू एड ऑन ये है कि आपको इन चीज़ों की टेंशन नहीं लेनी। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपको ओवर चार्ज हुआ है तो आप रेज करो, आपका सॉल्व हो जाएगा।
हम्म।
बट उसमें ये भी होता है कि कई जगह आपका अंडर चार्ज भी होता है, वो भी हाईलाइट हो ही जाएगा फिर।
ठीक है। हम्म। अच्छा।
ऑडिट होगी तो ऑडिट तो दोनों तरफ होगी।
हम्म।
और दूसरा यार मतलब एक सेलर्स में भी टेंडेंसी बन जाती है वाली कि यार जहाँ जहाँ आपका प्राइस सेंसिटिव दुनिया है India में, हाँ तो आपका जहाँ सौ रुपये का डेढ़ सौ रुपये लगेगा, आप तो चाहोगे ना आपका प्रोडक्ट आधा किलो में जाए।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो कुरियर आपके जैसे देखो ऐसा होता है कई बार 520 ग्राम का प्रोडक्ट है डेड वेट, 525 ग्राम का डेड वेट, अब इसे आधे किलो में लगाना है कि एक किलो में लगाना है।
ठीक है। हम्म।
ऐसी जगह पे आपको ना Pickrr वगैरह टाइप के प्लेटफॉर्म भी हेल्प कर देते हैं, क्योंकि हमारा बल्क में वॉल्यूम होता है।
ठीक है।
आप हो आप हो चार ऑर्डर वाले सेलर, हमारे हैं आप सोचो सवा लाख ऑर्डर, ठीक है, कोरियर्स के पास जाते हैं हम, उनके साथ ये कर लेते हैं, हमें ट्वेंटी पर ट्वेंटी ग्राम्स ट्वेंटी फाइव ग्राम्स का इस सेलर के लिए वेवर चाहिए, नहीं तो हम इसका वॉल्यूम आपसे हटा रहे हैं।
हम्म। हम्म।
ऐसे कर करके जहाँ जहाँ वेवर नहीं दोगे सारे वॉल्यूम्स हटा देंगे।
तो कैसे इसके लिए कैसे कोई करे?
फिर वो कोरियर वाले ऑडिट करते हैं, उन्हें खुद अगर
नहीं लॉजिकली आपसे बात करनी पड़ेगी उनको?
नहीं नहीं मुझसे नहीं, हाँ हाँ मतलब उन्हें जब उनकी वेट discrepancy आ रही है ना उसमें ही रिजॉल्व कराना पड़ेगा, फिक्स कराना पड़ेगा कि यार मेरा ये एस क्यू ना कोरियर के साथ आप 500 ग्राम में ही कराओ और मुझे भी 500 ग्राम ही चार्ज करो।
चैट सपोर्ट पे टिकट रेज करनी पड़ेगी हम्म। ठीक है।
तो ये एक तरीके से
आइडियली स्टार्टिंग के पहले महीने में करा लो तो बेटर है।
हाँ, जितनी जल्दी कराओगे बेटर है, हाँ आपका कम नुकसान होगा।
ठीक है। आपको मिनिमम वॉल्यूम कितनी चाहिए इसको मैच करवाने के लिए? दस।
नहीं यार हमें वॉल्यूम नहीं चाहिए, हम तो इसमें थोड़ा वैसा चलते हैं कि अगर ये पॉसिबल है तो सॉल्व कराते हैं, नहीं है तो नहीं। कोरियर पे भी एक रिक्वेस्ट चली जाएगी, वो ऑडिट करेगा।
अगेन मेरा वही टी शर्ट का काम है जो मैं एग्जांपल लेके चल रहा हूँ।
हाँ।
मेरी टी शर्ट का वेट है 525 ग्राम या 30 ग्राम, ठीक है।
हाँ।
अब पहला ऑर्डर गया, मैं चाहता था 500 ग्राम पे चढ़े, पर चढ़ गया एक किलो में।
हाँ तो जैन सही चढ़ा ना एक किलो में, आपको तो रिक्वेस्ट करनी पड़ेगी ना इसे पाँच सौ मिलाने के लिए।
अब मैंने आप पे रिक्वेस्ट करी पहले ऑर्डर पे ही मैंने रिक्वेस्ट करी, मैंने कहा यार इस 25 ग्राम ऊपर था, इसको अगर हो सके तो ऐसा कर दो।
हाँ हाँ। तो वो रिक्वेस्ट यार देखो ऐसा होता है कि थर्टी परसेंट टाइम एक्सेप्ट हो भी जाती है, सेवेंटी परसेंट रिजेक्ट भी हो जाती है। कोरियर कंपनीज है ना एंड ऑफ द डे, वो भी इसी सी चीज़ से कमाते हैं ना।
ठीक है। हम्म।
हाँ तो आप ऐसे सोचो कि ये पूरा प्राइस सेंसिटिव एरिया है, तो ये ना वेट डिस्प्यूट बहुत बड़ा चैलेंज है जिसको हम ट्रांसपेरेंटली सॉल्व कर भी रहे हैं और बहुत एग्रेसिवली इसमें स्टेप्स हो रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
बट वेट डिस्प्यूट कई बार थोड़ा वैसा भी है, फोर्स चैलेंज भी है कि कई बार सेलर्स भी हम देखते हैं कि जो सेलर ने वेट डाला और जो कोरियर ने वेट दिया उसमें discrepancy कितने परसेंटेज आनी चाहिए, आप बताओ कितनी आनी चाहिए?
दस परसेंट।
साठ परसेंट होती है। सब चाहते हैं उनका प्रोडक्ट आधे किलो में ही निकल जाए।
हम्म। और सारा गेम है वॉल्यूमेट्रिक वेट का।
वॉल्यूम नहीं, डेड वेट भी है यार। आप ऐसे सोचो ना, आप ये चाहोगे ना जब आप कोरियर कंपनी से काम कर रहे हो तो आप तो बोलोगे आधा किलो, आपको मन ही मन पता हो चाहे दो किलो है, कोरियर कंपनी ने आपका दो किलो लगा दिया, फिर उसके बाद आपके ऊपर है कि यार सौ में से अस्सी पे लगा दिया, बीस में बच गया, मेरा ही फायदा हो गया एंड ऑफ द डे.
हम्म। हम्म। हम्म।
ठीक है।
हाँ अब आप यहीं आपको वो दो किलो का तीन किलो लगा देते अस्सी में।
हम्म और फाइन फाइन वाइन भी लगाते हो आप क्या? जैसे अभी आपने बोला सौ में से अस्सी पे लगा दिया बीस पे नहीं लगाया।
नहीं हम नहीं लगाते। वो देखो वैसा है हमारे लिए तो सेलर और कोरियर इनके बीच में जितना कम हैसल होगा ना उतना अच्छा है।
ठीक है।
हाँ ये एक discrepancy वाले पार्ट्स में जनरली ऐसे ही काम करता है कि आपको ये इंश्योर करना है कि सेलर और कोरियर जहाँ अलाइंड है वहाँ पे कुछ नहीं करना, वहाँ पे बस ऑप्टिमाइज कराना है। जहाँ सेलर और कोरियर अलाइन नहीं है वो प्रॉब्लम्स आपको सॉल्व करनी है।
ठीक है तो मार्केटिंग वार्केटिंग में भी हेल्प करते हो?
मार्केटिंग एक ऐसी लाइन है जहाँ पे अभी हमने कोई स्टेप नहीं लिया है सेलर्स के लिए।
ठीक है।
अभी मार्केटिंग के लिए हम खाली डेटा इनसाइट्स देते हैं कि आपका ऑर्डर क्लस्टर कहाँ है, किस एरिया में आपके रिटर्न ज़्यादा है, किस प्रोडक्ट कौन से एरिया में ज़्यादा बिक रहा है, कौन सा प्रोडक्ट कौन से एरिया में ज़्यादा रिटर्न हो रहा है।
आ, मेरा या ओवरऑल सबका?
हाँ। नहीं, हम अभी कोई डेटा इनसाइट्स किसी और को नहीं देते।
ठीक है मुझे जानना है कि टी शर्ट सबसे ज़्यादा कहाँ कौन सी सिटी में बिकती है?
नहीं, इस टाइप का कुछ नहीं करते हम अभी तक, तो कुछ नहीं करते।
ऐसा कुछ फ्यूचर में ऐसा कुछ?
अभी कोई ऐसा प्रोडक्ट भी फिगर्ड आउट नहीं है। अभी हमें मार्केटिंग साइड नहीं जाना, अभी हम पोस्ट मार्केटिंग चेकआउट सॉल्व करना चाह रहे हैं।
ठीक है।
हम चाह रहे हैं कि हर सेलर का, चाहे वो लॉन्ग टेल हो, एस एम ई हो, एंटरप्राइज हो, इनका चेकआउट अमेजोन जैसा चेकआउट हो, जहाँ पे इंटेलिजेंस भी हो।
वो वो कैसे लगेगा मतलब?
आप कोई भी शॉपिफाई पे जाओ, हमारा चेकआउट का विजिट डालो, फिर उसके बाद आपके पास दो टाइप के चेकआउट है, देखो जहाँ कम ड्रॉप हो रहा है उसको यूज़ करो। अभी तक तो दो तीन लोगों की टेस्टिंग में हमारा कम ड्रॉप हुआ है।
ठीक है वन क्लिक चेकआउट है कैसा है?
मतलब वन क्लिक ही वो, मतलब फास्टर चेकआउट है, ऐसे सोचो।
ठीक है।
मतलब देखो एक आपको ओटीपी डाल के लॉगिन तो करना ही है, ठीक है, उसके बाद एड्रेस आपका ऑटोफिल हो जाएगा, आपके पास चॉइसेस आ जाएंगी कि यार मेरे को एक दिन में चाहिए, चौबीस घंटे में चाहिए, अड़तालीस घंटे में चाहिए, तीन दिन में चाहिए, छः दिन में चाहिए, आठ दिन में चाहिए, ठीक है।
हम्म। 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 ठीक है।
आपके पास अगर हमें पता है कि आप RTO ही करने वाले हो तो आपको सीओडी का ऑप्शन ही नहीं आएगा, ठीक है।
ठीक है।
हम आपको आपके एड्रेसेस करेक्ट करने का ऑप्शन भी देंगे। तो ऑन अ नट शेल दो से तीन क्लिक है, बट उससे ज़्यादा क्लिक कर सकते हो अगर आपको आगे का एक्सपीरियंस सही रखना है तो।
हम्म।
अगर आपको चाहिए कि जो एड्रेस हमारे पास है आपका, उस एड्रेस में कुछ कमी है, आप उसको ठीक कर दो, आगे से अपने आप ऑटोफिल चलेगा, वो क्लिक हट गया, बट फास्टर है। मतलब हमने ये नोटिस किया था कि चेकआउट पे सत्तर से अस्सी परसेंट ड्रॉप हो रहा था।
तो वर्डप्रेस में भी इंटीग्रेशन है इसका?
ये अभी हमने बहुत जेनरिक विजेट बनाया है ओनली फॉर शॉपिफाई।
ठीक।
इसका वू कॉमर्स वाला वर्जन और क्या नाम ओपन कार्ट, मेजेंटो, हर टाइप का वर्जन हम निकालेंगे। अभी खाली कस्टम वेबसाइट्स जो आपने खुद से बनाई है उनके लिए है विजेट और शॉपिफाई
अच्छा उनके लिए भी है कसम। ये ऐप पे भी इंटीग्रेट हो जाएगा?
हाँ ये वहाँ भी हो जाएगा।
तो इसके अंदर आ, ऐसा भी कर सकता हूँ कि मैं सारा ऑर्डर उसको दे दूँ मतलब जो भी लॉजिस्टिक का कॉस्ट लग रहा है तू बियर कर।
लॉजिस्टिक का कॉस्ट आपको ही बियर करना होगा, आपका अकाउंट है तो।
एग्जाम्पल के लिए मेरा वही टी शर्ट का काम है तो मेरे अपनी टी शर्ट सोच रखी है मैं चार सौ रुपये प्लस लॉजिस्टिक बेचूंगा।
हाँ।
तो लॉजिकली वो अपना एड्रेस भरे और आप ही उससे लॉजिस्टिक चार्ज दिखा दो भाई सत्तर।
लॉजिस्टिक चार्ज दिखाएंगे हम हम उस लॉजिस्टिक चार्ज को मॉडिफाई भी कराएंगे। अगर आपको एक दिन में चाहिए तो सत्तर का सौ, आपको स्टैंडर्ड चाहिए तो सत्तर, और आपको और और लेट चाहिए तो चालीस।
हम्म। ठीक है ठीक है ठीक है। वही तो कह
अब
तो अब मैं लॉजिस्टिक चार्ज के ऊपर भी मार्जिन जोड़ सकता हूँ।
वो आपका मार्जिन होगा।
मैं जोड़ सकता हूँ ना?
हाँ आप जोड़ सकते हो, हमारा नहीं होगा।
ठीक है।
हम तो जो आप हम तो आपको कॉन्फ़िगरेशन दिखा, हम आपसे पैसे लेंगे।
हम्म।
अब आप उसमें जो चाहे डेल्टा रखना,
अब आप पैसा क्या ले रहे हो?
हम आपसे चेकआउट का भी ले रहे हैं।
चेकआउट का क्या ले रहे हो?
चेकआउट का हम आपसे ले रहे हैं दो परसेंट जी एम वी का। उसमें अगर रिटर्न होता है, हाँ इसमें सब है।
इस पे गेटवे भी है गेटवे भी है। ठीक है।
हाँ अगर इसमें रिटर्न हो जाता है तो हम आपको कुछ पैसा वापसी भी देंगे।
वापसी इन द सेंस
मतलब हम ये गारंटी ले रहे हैं ना इसमें कम रिटर्न होगा तो हम आपको हाई कुछ ऐसे शिपमेंट्स जो हमने फ्लैग करे डिलीवरी होने, तो उसमें से जो रिटर्न होगा उसका हम आपको रिफंड देंगे।
कितना रिफंड कैसे आएगा मतलब?
लॉजिस्टिक कॉस्ट उस बाकी तो प्रोडक्ट तो आपको आ ही जाएगा रिटर्न में।
लॉजिस्टिक कॉस्ट पूरी आप बियर करोगे?
सिर्फ उसकी क्या नाम है, जो क्या नाम है हमने बोला कि डिलीवर होगा, जैसे मैंने आपको कहा था ना सौ में से दस हम बोलते हैं ये रिटर्न होगा और नब्बे बोलते हैं डिलीवर होगा, तो नब्बे में से अगर कोई रिटर्न होता है इस चेकआउट के थ्रू,
नहीं यार ये तो बढ़िया चीज़ है मतलब। मतलब मेरा तो RTO फ्री हो गया ना।
हाँ उस नब नब्बे में से दस में से अगर आप डिस्पैच करोगे, हाँ हाँ
मैं दस भेज नहीं रहा मैं दस कैंसिल कर दूंगा। मेरे को जो सही लग रहा है मैं रख रहा हूँ जो नहीं लग रहा है मैंने सबको कैंसिल कर दिया एग्जाम्पल के लिए।
हाँ जी
तो मेरा तो RTO फ्री हो गया।
हम्म।
मतलब मैं तो एक तरह से कंसिडर कर सकता हूँ RTO ज़ीरो
हाँ तो इससे देखो दो चीज़ें हैं, एक तो हमें हमारा एल्गोरिथम और इम्प्रूव करने के लिए वो आएगा, पुश आएगा क्योंकि पैसे आ हो गए इन्वॉल्व।
इम्प्रूव
दूसरा सेलर के लिए थोड़ा कन्वर्जन भी बेटर है, RTO भी कम है, और एक पूरी हैसल मतलब कन्वीनियंस है।
और पेमेंट का क्या है कि कब पेमेंट आ जाएगी मेरे पास?
Next day twenty four hour to forty eight hour reconciliation process है।
ठीक है। और अगर मैं वेयर हाउस वाला प्लान प्लस ये लेता हूँ तो?
यार देखो चेकआउट, वेयर हाउस, शिपिंग सब तीन तीन तीनों Pickrr पे हैं।
नहीं इस सब पे दो परसेंट देना
नहीं नहीं, इसका दो percent G M V ware house में रखने का जो भी पंद्रह बीस रुपये आपका चार्ज आएगा वो, और शिपिंग का वही जो भी नब्बे सौ रुपये आएगा वो, तीनों चीज़ लें।
है। तो इसका कुछ ई कॉमर्स प्रोडक्ट भी बन सकता है फ्यूचर में?
अभी ई कॉमर्स की तरफ नहीं जाना, हमें ई कॉमर्स एनेबलमेंट की तरफ जाना है, और पूरे पहले India करना है, फिर India के बाद India से बाहर भी जाएंगे।
ये नहीं चेकआउट इज़ गुड तो कुछ डिस्काउंट भी मिल सकता है इस पर
हाँ हाँ मिल जाएगा, मतलब अभी तो वैसे भी अर्ली यूज़र्स हैं, अभी तो अर्ली यूज़र्स ऑफर वगैरह भी है।
तो अभी तक आपको कैसा लग रहा है? मज़ा आ रहा है?
हाँ अच्छा लग रहा है।
आप लोगों को कैसा लग रहा है? नीचे कमेंट में बताओ। और अगर लाइक नहीं किया तो अभी लाइक कर दो इस वीडियो को, क्योंकि अब हम आ रहे हैं अपने सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट की तरफ, जो कि है रैपिड फायर। रैपिड फायर डरने वाली बात नहीं है, फाउंडर डर जाते हैं। बैक टू बैक क्वेश्चंस हो गए, कुछ ऑप्शंस हो गए, आपको एक चुनना है, टाइम नहीं लेना है, टू द पॉइंट आंसर देना है, ठीक है।
ठीक है।
एंड्रॉयड और आईओएस, फंडिंग और बूटस्ट्रैप, एंजल और वेंचर, डेट और इक्विटी, एक चुनना है, फैमिली और बिजनेस, फेम और मनी, लव और अरेंज,
आईओएस, फंडिंग, वेंचर, इक्विटी और डेट मिक्स, इक्विटी, हाँ फैमिली, फेम, लव, मेरी खुद की लव ये तो लव ही करूँगा।
<laughs> ठीक है, वेज और नॉन वेज, प्रॉफिटेबिलिटी और स्केलेबिलिटी।
वेज, यहाँ भी मिक्स होना चाहिए बट आइडियली लॉन्ग टर्म में प्रॉफिटेबिलिटी मैटर्स।
स्केलेबिलिटी मतलब इसमें मैं एक नहीं चूज़ कर सकता, मेरे लिए दोनों का मिक्स इंपॉर्टेंट है।
स्टार्टिंग में स्केलेबिलिटी, लॉन्ग टर्म में प्रॉफिटेबिलिटी।
हाँ स्टार्ट स्टार्टिंग में इसके हाँ लॉन्ग टर्म में प्रॉफिटेबिलिटी हाँ।
लार्ज टीम और small team?
Again start with a small team and grow it to large, वैसे ही बिजनेस की तरह ही।
हाँ, अगर मैं क्लस्टर्स की बात करके चलूँ, आपको छोटी टीम्स पसंद है या फिर बड़ी टीम्स पसंद है?
हम्म। छोटी teams, small team.
छोटी टीम्स। ओनिंग और रेंटिंग?
अगेन इट डिपेंड्स कि क्या ओन करना है, एक्सपीरियंस ओन करना है, केपेक्स ओन करना है।
हम्म।
Experience owning yes, capex renting.
हम्म। Explain करोगे एक्सपीरियंस ओनिंग?
मतलब आप जो चीज़ जो चीज़ आप बना रहे हो उससे जो चीज़ सॉल्व कर रहे हो वो सोल्यूशन एम करना है या बनाने के लिए चीज़ें ओन करनी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
सोल्यूशन ओन करना है कि वह चीज़ें।
हम्म। जैसे एग्जांपल घर की बात करके चलूँ, घर खरीदना चाहिए, रेंट पे लेना चाहिए?
हाँ। मतलब वो भी मतलब उसकी एक मैथ्स होनी चाहिए कि if if you have ten percent और fifteen percent of your income to shed और twenty five to thirty percent of income to maintain a certain lifestyle.
हम्म। hmm.
मतलब यार ये थोड़ा वैसा है, मैं इतना पर्सनली सोचता नहीं इन चीज़ों के बारे में, बट मैं मैंने अभी रिसेंटली खरीदा है तो पहले रेंट पे ही था।
हम्म। आउटसाइड फूड या होममेड?
हाँ, होममेड।
फॉर्मल एजुकेशन और सेल्फ टॉट?
हाँ, self taught is also good. Formal मतलब जेनरिक फॉर्मल ही होती है जन, जन मेजोरिटी जनता, बट सेल्फ थॉट वाले वाले लोग आजकल वैलिडेट ज़्यादा हो रहे हैं।
हम्म।
तो अब पहले मेरा आंसर फॉर्मल होता है, but I would love to see how self taught people shape up.
Basically अपनी टीम में आपको हायरिंग करनी है, एक बंदा है जिसने डिजिटल मार्केटिंग खुद से सीखी है, खुद से यूट्यूब से कर कर के सीखी है, वो डिजिटल मार्केटिंग टीम में आना चाहता है, फॉर्मल कोई कोर्स डिग्री कुछ नहीं है, हायर करोगे नहीं करोगे?
हाँ। हम्म। हम्म।
काम आता है।
यार इससे हाँ मैं आपको क्वेश्चन थोड़ा बेटर समझाने वाला।
हम्म।
मतलब मैं टेक में भी लेता हूँ, कई लोग होते हैं सीख सीख क्या जाते हैं, कई लोग होते हैं कॉम साइंस बैकग्राउंड से होते हैं। तो मैं जनरली ज़्यादा प्रेफर कॉम साइंस बैकग्राउंड को करता हूँ।
हम्म। क्यों?
यार उन्हें ना उन्हें एंड टू एंड निटी पता होती है। बाकी लोगों ने कोई रैंडम वीडियो देख ली, ये देख लिया, उससे कुछ सक्सेस निकाल लिया, ऑब्वियसली एफर्ट ज़्यादा वो मारेंगे, बट लॉन्ग टर्म में चलने में इन लोग जो ए ए ए और ए वन कैटेगरी मान लो, ए वन वालों को भी इनसे फ़ायदा ही होगा।
हम्म। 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 हम्म।
कुछ चीज़ें जो उन्हें नहीं पता चली वीडियोस में नहीं है, ये लोग जिन्होंने वो चीज़ें पूरी एंड टू एंड देखी हैं उनकी हेल्प ही करेंगे। तो मैं दोनों टाइप के लोगों को हायर करता हूँ, बट मैं ज़्यादा कॉन्सेंट्रेशन इनफॉर्मल वालों।
हम्म। बेस्ट फूड एवर, कहीं का भी, घर का नाम नहीं लेना कि इसके हाथ के वो, उसके हाथ के वो, कहीं पे भी आपने कभी भी कहीं ट्रैवल भी किया हो, किसी एक स्पेसिफिक रेस्टोरेंट की एक स्पेसिफिक डिश।
बेस्ट। हाँ। हाँ। स्पेसिफिक रेस्टोरेंट की यार रेस्टोरेंट का नाम याद नहीं है, वो बॉम्बे में था एक।
हाँ वैसे बता दो कहाँ पे था, क्या था उसका, कमेंट में लोग बता देते हैं
हाँ। हाँ। हाँ, चाइनीज़ बाउल लिया था एक, मतलब मुंबई में था, सेंटा सेंटा क्रूज में।
कहाँ पे था। हम्म।
नाम भूल गया मैं उसका, सही में नाम नहीं याद।
ठीक है, क्या कैसा दिखता थी वो जगह, कैसी दिखती थी, तभी कमेंट आएगी ना।
मतलब यार वो एक रूफटॉप सा था।
हाँ।
हाँ बाकी
और पूरा चाइनीज़ रेस्टोरेंट था वो।
हाँ।
ठीक है, बता देना कमेंट में भाई जो जिनको पता है, ये बता देंगे, ये बहुत स्मार्ट लोग हैं।
अरे सही में याद नहीं है ऐसे। हम्म।
Best startup in India right now आपके हिसाब से, अपना नाम नहीं लेना है,
ओरिजिनेटेड फ्रॉम इंडियंस और लाइक इन India?
अभी जो India में चल रहा है। मतलब हम ये नहीं कह रहे कि जिसके पीछे बाहर की फंडिंग लगी हुई है नहीं लगी हुई, कोई मैटर नहीं कर रहा है।
हम्म।
अभी वो करंटली India में ऑपरेट कर रहा है, हम माइक्रोसॉफ्ट को कंसिडर नहीं कर रहे हैं यहाँ पे।
हाँ। हाँ नहीं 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 पोस्टमैन है यार।
हाँ,
मेरा मेरे को सबसे अच्छा पोस्टमैन लगता है।
अगर आपकी फेवरेट मूवी की बात करके चले तो कौन सी है?
हम्म। Favourite movie three idiots.
<laughs> क्योंकि इंजीनियर हो आप, रिलेट कर पाए।
नहीं ऐसी अच्छी लगी थी बहुत ज़्यादा।
ठीक है।
हाँ।
बुक्स पढ़ते हो?
नहीं यार।
कोई भी नहीं पढ़ी?
मतलब ऐसी रैंडमली पढ़ी होंगी थोड़ी बहुत कभी।
ठीक है। टीवी सीरीज देखते हो, वेब सीरीज वगैरह, वो कौन सी फेवरेट है?
हाँ वो देखता हूँ। फेवरेट वेब सीरीज है बहुत सारे हैं ऐसे तो ऑप्शन।
हम्म, अगर एक क्लिक कर रहा फैमिली मैन, बहुत सारे फाउंडर्स ने बोला है फैमिली मैन।
Family Man. फैमिली मैन अच्छी लगी थी।
देख आपकी हॉबी क्या है?
यार काम में ही बीत जाता है दिन वैसे तो बट स्टिल मतलब थोड़ा बहुत beyond beyond work I love travelling love playing poker.
कोई एक ऐसी हम्म हम्म कोई ऐसा जो रिग्रेट होता है यार इसके लिए टाइम नहीं मिल पा रहा पर ये चीज़ करनी है।
हाँ मतलब वो थोड़ा वो कह लो आप वर्कआउट।
ठीक है, ठीक।
हम्म।
तो सबसे पहले थैंक यू, बहुत मज़ा आया, बहुत कुछ सीखने को मिला ऑडियंस को भी और हमको भी।
हाँ जी। हम्म।
और मैं फाइनली आपसे जानना चाहूँगा, हमारी ऑडियंस के लिए कुछ आप सजेशन क्या देना चाहोगे? कुछ ऐसे लोग हैं जो बिज़नेस कर रहे हैं, कुछ ऐसे लोग हैं जो बिज़नेस करने वाले हैं, और कुछ ऐसे भी लोग हो गए जो शायद बिज़नेस छोड़ने वाले हैं, तो आप उनको क्या सजेशन देना चाहोगे?
हम्म। हाँ यार थैंक्स फॉर दिस अपॉर्चुनिटी. बाकी जो लोग बिजनेस करना चाह रहे हैं वही आपने भी एक लाइन बोली थी, ट्राई करके देखो, ट्राई करना चाहिए, डिस्कार्ड नहीं करना चाहिए। दूसरा, जहाँ पे बिजनेस के साथ मैरी मत करो, फ्लेक्सिबल रहो। बिजनेस ये नहीं कि ये चीज़ करी है तो यही करेंगे, उसमें चेंजेस करते रहो, टाइम के साथ इनोवेट करते रहो। फाइनेंशियल जर्नी मत बनाना किसी बिजनेस को, इनोवेशन जर्नी बनाना। और जो लोग बिजनेस छोड़ने वाले हैं दे शुड नो कि क्यों छोड़ने वाले हैं, कि बिजनेस से वर्क लाइफ बैलेंस ख़राब हो गया या फाइनेंशियल सिचुएशन नहीं बन रही या बिजनेस में वो चीज़ नहीं दिख रही कि जो आप अचीव करना चाहते थे। तो कुछ सेल्फ क्वेश्चंस अच्छे से आंसर करो और आई थिंक सही रहेगा।
तो चलिए इसी के साथ ये वीडियो खत्म होती है। उम्मीद करता हूँ आपको मज़ा आया होगा। लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट बताना वीडियो कैसी लगी। बाय, गुड नाइट, शबा खैर, खुदा हाफिज़, गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून, जब भी आप वीडियो को देख रहे हैं।